हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का स्वागत है। आज आप सभी को 2025 में आने वाला सामाजिक विज्ञान का पेपर हल कराने वाले हैं। आप सभी को पता है कि 11 मार्च को 11 मार्च 2025 को आप सभी का सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा। ये एक प्रकार का वायरल पेपर है। आप इस पेपर का संपूर्ण हल जरूर देखें। इस पेपर को एकदम तैयार कर लीजिएगा, इसमें से आपके मैक्सिमम सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब आपको ये पेपर मिलेगा तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अनुक्रमांक लिखना रहता है और यहाँ पे अपना नाम लिखना रहता है। यहाँ पे देख लीजिए 825 ये जे ए आपका पेपर का सेट है। अब यहाँ पे देखिए कुछ मुख्य पॉइंट है, आपको बता देते हैं। जैसे देखिए आपको जो पेपर रहता है तीन घंटा पंद्रह मिनट में हल करना रहता है। ये पंद्रह मिनट जो होता है आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय दिया जाता है और ये पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहने वाला है। अब यहाँ पे कुछ देखिए, यहाँ पे निर्देश दिए गए हैं। जैसे यहाँ नोट दिया है कि पंद्रह मिनट तक आप इस प्रश्न को पढ़ पढ़ सकते हैं कि पंद्रह मिनट आप प्रश्न पत्र को ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ पे कुछ निर्देश दिए गए हैं, मुख्य मुख्य जो निर्देश होते हैं उसी पॉइंट पे बात कर लेते हैं और, और जितना शेष निर्देश होगा आप उसे पढ़ सकते हैं। देखिए खंड अ और खंड ब होगा, यानी कि जो प्रश्न पत्र रहेगा दो भागों में बटा होगा। खंड अ जो होता है इसमें बीस बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, जिसका उत्तर ओ एम आर सीट पर देना रहेगा। ओ एम आर सीट भरते समय ध्यान रखिएगा कि काला पेन या नीला पेन से आप केवल भर सकते हैं और किसी पेन का आप यूज नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जो ओ एम आर सीट रहता है, ओ एम आर सीट को आप एक बार भर देंगे तो उसे आपको काटना नहीं है, न इरेजर न वाइटनर, इन सब का प्रयोग कदापि करना नहीं रहता है। इसके साथ में देखिए यहाँ पे कुछ और मुख्य पॉइंट दिया है, जैसे खंड ब है, खंड ब में पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे। बीस अंक का तो बहुविकल्पी हो गया, पचास अंक का वर्णनात्मक रहता है। यह भी आपके जो वर्णनात्मक प्रश्न रहते हैं कई भागों में बटा होता है, जैसे वर्णनात्मक फर्स्ट होगा, वर्णनात्मक सेकंड होगा और साथ में मानचित्र से संबंधित आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। मानचित्र वाले जो सवाल रहता है आपको बोर्ड के एग्जाम में मानचित्र मिलता है, उसी मानचित्र पे आपको सवाल भरना रहता है, ठीक है। और यह कुछ पॉइंट आप इसको पढ़ सकते हैं, मेन मेन इंपॉर्टेंट जो आपका मुख्य पॉइंट था उसे आपको बता दिए। चलिए प्रश्न पत्र के सभी प्रश्नों को आपको बताते हैं। देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड अ, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्नों को आपको बताने वाले हैं। इन सभी प्रश्नों को एक जगह लिख के सभी प्रश्नों को एकदम तैयार कर लीजिए, यही बोर्ड के एग्जाम में इसी प्रकार के प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है। देखिए पहला सवाल क्या है आपका, कह रहा है कि ऑटो वान बिस्मार्क का संबंध किस देश से था, ठीक। यहाँ पे आप याद रखिएगा जो ऑटो वान बिस्मार्क है यह किस देश से संबंधित थे। ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के ही आप आंसर दीजिएगा। जैसे देखिए यहाँ पे दिया है जर्मनी, ब्रिटेन, इटली या फ्रांस, तो किस देश से संबंधित है? तो ऑटो वान जो बिस्मार्क थे वो किस देश के थे? वो जर्मनी देश के थे। इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑटो वान बिस्मार्क जो है जर्मनी देश से, से संबंधित है।
प्रिय छात्रों, आप सभी को बता दें कि जितने भी प्रश्न आपको कराने वाले हैं, इसमें से जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो, आप कमेंट बॉक्स में उसका आंसर आप जरूर लिखें। अगला प्रश्न देखिए, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? ठीक है, ये प्रश्न तो सभी को एकदम याद हो गया होगा कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी। 1760 में, 1770 में, सत्रह सौ नवासी में या सत्रह सौ पंचानवे में। ये क्रांति कब हुई थी? तो आप सभी को एकदम याद हो गया होगा, फ्रांस की क्रांति जो था सत्रह सौ नवासी में हुआ था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, 1944 में ब्रिटेन, ब्रिटेन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? ऑप्शन है फ्रांस में किया गया था, ब्रिटेन में किया गया था, या अमेरिका में, या भारत में। तो 1944 ईस्वी में ब्रेटन वुड्स जो सम्मेलन था आपका जो हुआ था, कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था आपका अमेरिका देश में। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखिए, यहाँ पे अफ्रीका में रिम-, रिंडर पेस्ट क्या था? यानी कि रिंडर पेस्ट के बारे में बताना था कि ये रिंडर पेस्ट आपका है क्या? एक फूल का नाम है, या एक जानवर है, या एक बीमारी है, या एक क्या है, एक स्थान है। तो रिंडर पेस्ट को आप याद रखिएगा, आप अपने बुक को पढ़े होंगे तो जान रहे होंगे कि रिंडर पेस्ट जो था अफ्रीका में एक प्रकार की बीमारी था, उसी का नाम पड़ा था रिंडर पेस्ट। तो यहाँ पे इसका सही जवाब सी वाला हो जाएगा कि अफ्रीका में रिंडर पेस्ट एक प्रकार की बीमारी था। ठीक है, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक हैं, यानी हिंद स्वराज जो पुस्तक है इसके लेखक किसे माना जाता है? ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक को, या इसके अलावा अरु अरुणा आसफ अली को, सरदार पटेल को, या महात्मा गांधी को। तो हिंद स्वराज जो पुस्तक है ये महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखा गया एक प्रकार का पुस्तक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि हिंद स्वराज जो पुस्तक है महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न देखिए, जितने प्रश्नों का आपको आंसर आ रहा है कमेंट में आप जरूर लिखिए, और वीडियो के लास्ट में आप बताइएगा कि आपके जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न कराया गया है उन सभी प्रश्नों में से आपके कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न, भारत में अवशिष्ट शक्तियाँ किसको प्राप्त है? जैसे राज्य को प्राप्त है, संघ को, ए और बी दोनों को, या इनमें से किसी को नहीं। देखिए भारत में जो अवशिष्ट शक्तियाँ होती है, जो शक्तियों का पावर होता है तो संघ के पास होता है। यहाँ पे इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। संघ मतलब होता है केंद्र, आपको पता है ना केंद्र सरकार होता है, तो वो किसको प्राप्त है? अवशिष्ट शक्तियाँ, ये आपको संघ को प्राप्त है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला देखिए सातवां नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन लोकतंत्र से संबंधित है, यानी लोकतंत्र से संबंधित किसे माना जाएगा। जैसे वैध शासन वहाँ पे होना चाहिए, या पारदर्शी शासन होना चाहिए, या उत्तरदायी शासन होना चाहिए, या इनमें से सभी। देखिए जिस देश में लोकतंत्र होता है वहाँ पे एक प्रकार का वैध शासन भी होना चाहिए, साथ में पारदर्शी शासन होना चाहिए और उत्तरदायी शासन होना चाहिए। यानी कि लोकतंत्र में ये सभी गुण होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि लोकतंत्र से संबंधित आपका सभी ऑप्शन यहाँ पे क्या है, सही है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची में है, यानी संघ सूची से संबंधित कौन सा विषय यहाँ पे है। जैसे प्रतिरक्षा, कृषि, शिक्षा, व्यापार। ठीक है, यहाँ संघ सूची से संबंधित कौन सा है, तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए जो कृषि आता है ना, प्राथमिक यानी कि आपका जो आता है राज्य सूची के अंतर्गत आ जाता है, शिक्षा जो होता है समवर्ती सूची के अंतर्गत आ जाता है, व्यापार जो होता है राज्य सूची के अंतर्गत आता है। लेकिन देखिए संघ सूची के अंतर्गत आपका प्रतिरक्षा हुआ या रक्षा दिया रहेगा ऑप्शन में, तो आपका संघ सूची में क्या आता है, प्रतिरक्षा आता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे नौ नंबर का कि भारतीय संविधान कब लागू किया गया था, यानी कि जो भारत का संविधान है किस तारीख को लागू किया गया था ये बताना है। पंद्रह अगस्त को लागू किया गया था, या दस दिसंबर को, या एक जनवरी को, या छब्बीस जनवरी को लागू हुआ था। तो आपको बताना है कि कब लागू हुआ था। तो आप सभी को पता है कि छब्बीस जनवरी को लागू हुआ था आपका संविधान। तो भारतीय संविधान कब लागू हुआ था, छब्बीस जनवरी को आपका लागू हुआ था। इसको प्रश्न को जरूर याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे कि लोकतंत्र के मूल्यांकन की दृष्टि से निम्न में से कौन सा बिंदु लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप नहीं है, यानी कि लोकतंत्र जो होता है उसके मूल्यांकन जब किया जाता है तो उसमें से बताना कि कौन सा बिंदु जो होता है लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुरूप नहीं माना जाता है। ऑप्शन है स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव होना चाहिए, तो ये लोकतंत्र की एक विशेषता होती है। व्यक्ति की गरिमा भी होती है, बहुसंख्यकों का शासन यहाँ पे होता है, कानून के समक्ष समानता होता है। तो देखिए यहाँ बताइए कि जैसे आपका भारत देश है, आपको पता है कि लोकतंत्र देश है, तो यहाँ पे आप बताइए स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव होता है, सही है। व्यक्ति की गरिमा भी होता है, यहाँ पे कानून की समक्ष समानता भी होता है, ठीक है, होता है। लेकिन ये बताइए कि बहुसंख्यकों का शासन होता है, ऐसा कुछ नहीं होता है, जिसको बहुमत मिलता है उसी का शासन बनता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसलिए कि यहाँ पे देखिए आपका नहीं पूछा है और आपको गलत जवाब ही बताना था, तो यहाँ पे बहुसंख्यकों का शासन लोकतंत्र में नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सही वाला जवाब क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला नंबर का प्रश्न देखिए, सोपानी खेती किस राज्य में की जाती है? देखिए सोपानी खेती का मतलब क्या होता है? सोपानी खेती का मतलब होता है सीढ़ी नुमा खेती, है ना, सीढ़ीदार खेती जहाँ पे किया जाता है उसे बोला जाता है सोपानी खेती। अब ये सोपानी खेती होता क्या है? पंजाब में होगा, हरियाणा में होगा, उत्तराखंड में होगा या उत्तर प्रदेश में होगा? तो सोपानी खेती आपका जो होता है वो राज्य आपका उत्तराखंड, उत्तराखंड में क्या होता है, सोपानी खेती की जाती है। देखिए सोपानी खेती मतलब होता है कि सीढ़ी नुमा खेत बनाना, उसी पे अपना खेती करना, तो ये होता है सोपानी खेती आता है इसके अंतर्गत। ये कहाँ पे होता है? उत्तराखंड में होता है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में कौन सी रोपड़ कृषि की फसल है? यानी रोपड़ कृषि की फसल के बारे में बताना है कि कौन आएगा। जैसे कहवा आ जाएगा आपका, कपास आएगा, तिलहन आ जाएगा या गेहूं आ जाएगा। तो देखिए आपको यहाँ पे बता दें कि रोपड़ कृषि के अंतर्गत जो आता है कहवा भी आता है और यहाँ पे कपास भी आता है, यानी दोनों आता है। ठीक, यहाँ दोनों ऑप्शन ए वाला भी सही है, बी वाला भी सही है। आप इन दोनों में से किसी को सही मार के चले आएंगे तो आपका दोनों ऑप्शन में से जो आप टिक लगा के आएंगे आपको पूरा का पूरा नंबर एक नंबर मिलेगा। इसलिए कि रोपड़ कृषि के अंतर्गत कहवा भी आता है, कृषि भी आता है, अरे सॉरी कपास भी आता है, दोनों आपका क्या होता है, रोपड़ कृषि के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपका सही है। अगला देखिए तेरह नंबर का कि निम्न में से कौन सा आधारभूत खनिज है, यानी आधारभूत खनिज किसको माना जाता है? तांबा, लौह अयस्क, अभ्रक, सोना। तो देखिए ये लौह अयस्क तो बहुत पेपर में रिपीट होता है, ठीक है, कि आधारभूत खनिज किसको माना जाएगा। तो आधारभूत जो खनिज माना जाता है वो लौह अयस्क को माना जाता है। ये प्रश्न तो आप सभी को एकदम याद होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए कि निम्न में को गैर पार गैर परंपरागत ऊर्जा का साधन कौन सा है, यानी गैर परंपरागत ऊर्जा कौन सा है? खनिज तेल, कोयला, प्राकृतिक गैस, सौर ऊर्जा। यहाँ पे देखिए गैर परंपरागत ऊर्जा का मतलब होता है कि जो ऊर्जा कभी भी भविष्य में कभी नष्ट नहीं हो सकता है, कभी समाप्त नहीं हो सकता है, वो गैर परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत आता है। ये बताइए खनिज तेल है, एक समय के बाद ये नष्ट हो जाएगा, मतलब समाप्त हो जाएगा। कोयला भी समाप्त हो जाएगा, प्राकृतिक गैस भी खत्म हो जाएगा। लेकिन बताइए सूर्य से मिलने वाली ऊर्जा कभी समाप्त होगा, कभी नहीं होता है। तो गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत का साधन कौन सा है? तो ये है आपका सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा ऐसा साधन है जो कभी भी फ्यूचर में कभी समाप्त नहीं हो सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए पंद्रह नंबर का कि भारत में कौन सा नगर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी कहा जाता है, यानी कि जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक संबंधित उद्योग धंधे जहाँ ज़्यादा पाए जाते हैं उस शहर का नाम बताना है। तो ऑप्शन है कानपुर है, बेंगलुरु है, अहमदाबाद है या इसके अलावा मुंबई है। तो देखिए जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग ज़्यादा पाए जाते हैं, उद्योग धंधे जहाँ पे पाए जाते हैं वो कौन सा है? तो यहाँ पे बंगलुरु है। मुंबई मत लगा दीजिएगा ना, बंगलुरु एक ऐसी राजधानी है, ठीक है, जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित जो होते हैं कल कारखाने बहुत ज़्यादा है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे कि भारत में परिवहन का प्रमुख साधन माना जाता है, यानी कि सबसे ज़्यादा परिवहन का साधन कौन है? सड़क परिवहन माना जाता है, वायु परिवहन, रेल परिवहन या पाइपलाइन। तो भारत में परिवहन का सबसे प्रमुख साधन जो माना जाता है रेल परिवहन माना जाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, औद्योगिक क्रियाओं को किस आर्थिक क्षेत्र के क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है? यानी औद्योगिक क्रिया किसमें आता है? प्राथमिक में, द्वितीय में, तृतीय में या चतुर्थ में आता है? ठीक है, तो देखिए औद्योगिक जो क्रिया है मतलब क्रियाएं हैं इसमें आता है द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसके सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रथम क्षेत्र के अंतर्गत जो आता है आपका कृषि आता है, इसे जरूर याद रखिएगा। जो प्राथमिक क्षेत्र होता है उसके अंदर कृषि आता है, जबकि उद्योग धंधे जो होते हैं द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो सत्रह नंबर का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए अट्ठारह नंबर का, मानव विकास सूचक 2018 के अनुसार किस देश की स्थिति उच्चतम स्तर पर है? ठीक है, यानी कि मानव विकास सूचकांक के अनुसार किस देश की स्थिति उच्चतम स्तर पर है? अब ऑप्शन दिया है बांग्लादेश की स्थिति उच्चतम स्तर पर है, श्रीलंका की है, या इसके अलावा भारत की है, या नेपाल की है। तो ये इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये भी प्रश्न आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है। ठीक है, तो इस प्रश्न को याद रखिएगा कि मानव विकास सूचका सूचक के अनुसार किस देश की स्थिति उच्चतम माना जाता है, तो माना गया है बी ऑप्शन सही हो जाएगा, श्रीलंका। ठीक है, अगला नंबर देखिए, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय उपभोक्ता जो दिवस होता है ये आपका मनाया जाता है चौदह चौबीस दिसंबर को। इसको डायरेक्ट याद रखिएगा कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस चौबीस दिसंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, और बहुविकल्पी का लास्ट प्रश्न ये है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा निवेश का सबसे सामान्य मार्ग कौन सा है? यानी कि कहाँ पे निवेश, जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां होती है कहाँ पे निवेश ज़्यादा करती हैं? नए कारखाने की स्थापना में करती है, स्थानीय कंपनियों की खरीदने में करती है, ठीक है, स्थानीय कंपनियों के साथ साझेदारी में या धन का निवेश में। तो देखिए बहुराष्ट्रीय जो कंपनियां होती है ना, स्थानीय कंपनियों के साझेदारी में करती है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि आपके जो यहाँ पे 20 बहुविकल्पी प्रश्न कराए गए हैं, इस 20 बहुविकल्पी प्रश्नों में से कितने प्रश्न आपके सही हुए हैं। ठीक है, अब चलिए वर्णनात्मक सभी प्रश्न जो है आपको बता देते हैं। इन प्रश्नों का आप देख के आप ये समझ लीजिएगा कि इसी प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, सभी प्रश्नों को एक बार देख लीजिए कि किस प्रकार के प्रश्न आपको तैयार करना है। पहला प्रश्न देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था पर आर्थिक महामंदी के पड़ने वाले चार प्रभाव का उल्लेख कीजिए। टोटल चार नंबर का प्रश्न है, इस प्रश्न को तैयार कीजिए। साथ में क्या है, अब देखिए यहाँ पे बता दें कि अभी मानचित्र वाला जो सवाल है ना आपका, वो मानचित्र वाले का आंसर आपको लिख के बताएंगे कि मानचित्र में किस प्रश्न का आंसर क्या है, आपको लिख के बताएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। आप इन सभी प्रश्नों को भी देख लीजिए, जिससे आपको यह पता चले कि आपके बोर्ड के एग्जाम में जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है किस प्रकार से आते हैं।
अगला देखिए, वैश्विक आर्थिक महामंदी के कारणों का उल्लेख कीजिए, ये भी चार नंबर का रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, उत्तरदायी शासन का अर्थ क्या होता है, या इसके अलावा देखिए अथवा प्रश्न क्या है कि राजनीतिक दलों के किन्हीं चार कार्यों का उल्लेख कीजिए। टोटल कितने नंबर के ये सभी प्रश्न रहेंगे, चार चार नंबर का रहता है। अगला प्रश्न देखिए तीसरा नंबर का, आर्थिक विकास के लिए ऊर्जा एक आधारभूत आवश्यकता है, इसके दो कारणों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। देखिए चार नंबर के प्रश्न है, या अथवा में देखिए दिया है आपका कि परिवहन तथा संचार के साधन किसी भी देश की जीवन रेखा क्यों माने जाते हैं, दो कारणों का उल्लेख कीजिए, चार नंबर का प्रश्न है। इसके साथ में यहाँ पे प्रश्न को देखिए आप कि अच्छे बाजार के किन्हीं दो लक्षणों का उल्लेख कीजिए, चार नंबर का प्रश्न रहेगा ये। या अथवा हम देखिए बहुराष्ट्रीय कंपनियों के भारत में निवेश की विधियों का वर्णन कीजिए। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप देखिए और आप इसी तरह के प्रश्नों को आप तैयार करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। अब देखिए आपका प्रश्न क्या है कि वर्णनात्मक सेकंड है, जिसमें आपको छः नंबर के सभी प्रश्न पूछे जाएंगे और जो इसका उत्तर लिखना रहेगा डेढ़ सौ शब्दों में लिखना रहेगा। देखिए पहला पाँचवां नंबर का सवाल क्या है, असहयोग आंदोलन के कारणों एवं उसके प्रभाव का उल्लेख कीजिए। अथवा में भारत में राष्ट्रवाद के उदय के प्रमुख कारण क्या थे, ये भी आपके छः छः नंबर का सभी प्रश्न रहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, संघवाद का क्या अर्थ है, इसके साथ में संघीय व्यवस्था के प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, टोटल छः नंबर का। अथवा हम देखिए लोकतंत्र शासन अन्य व्यवस्थाओं से बेहतर है, स्पष्ट कीजिए, टोटल छः नंबर का प्रश्न रहेगा ये भी। सातवां नंबर का प्रश्न आप देख लीजिए कि मृदा अपरदन का क्या अर्थ है, मृदा संरक्षण के उपायों का सुझाव देना है आपको। भारत में मोटे अनाजों की पैदावार बढ़ाने के लिए उपायों को सुझाव देना है। ये जितने भी प्रश्न बता रहे हैं आपको सभी छः नंबर के प्रश्न रहते हैं। ये अगला नंबर का प्रश्न है कि मानव विकास सूचकांक क्या है, इसको निर्धारित करने वाले प्रमुख आयोग पर प्रकाश डाली, टोटल छः नंबर का रहता है। इसके अलावा देखिए प्रश्न आपका क्या है, असंगठित क्षेत्रों क्षेत्रों के श्रमिक सामाजिक भेदभाव के शिकार हैं, इसके तीन कारण लिखिए। इस प्रकार से छः छः नंबर के प्रश्न आपके रहते हैं। देखिए यहाँ अब प्रारंभ होता है मानचित्र से संबंधित प्रश्न। अब देखिए मानचित्र वाले सवालों को आपको कैसे करना है, पहले ध्यान से देखिए इसके निर्देश को पढ़िए। कह रहा है प्रश्न संख्या नाइन ए तथा नाइन बी मानचित्र से संबंधित प्रश्न है। नाइन ए का देखिए पहला क्या जवाब है, इस निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे सभी प्रश्नों का आंसर आपको बता देंगे। देखिए ये क्या है, वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ सत्ताईस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, ठीक है, तो कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपका मद्रास में। देखिए इसी तरह आपको हम बता देंगे ये कहाँ पे हुआ था उन्नीस सौ सत्ताईस में, तो ये हुआ था मद्रास में। अगला देखिए, वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी ने नमक कानून तोड़ा था, तो कहाँ पे तोड़ा था ये, तो डांडी में। आपको पता होगा डांडी कहाँ पे है, तो डांडी है आपका गुजरात में, ठीक है।
अगला प्रश्न देखिए, वह जनपद जहाँ जालियांवाला बाग की घटना घटी थी, आपको सभी को पता है कहाँ पे घटी थी? अमृतसर। और अमृतसर है कहाँ पे? पंजाब में। कहाँ पे अमृतसर? पंजाब में। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या है, वह स्थान जहाँ महात्मा गांधी का किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, तो किसान सत्याग्रह आंदोलन कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था आपका चंपारण में, चंपारण में। और चंपारण है कहाँ पे? तो बिहार में है, आप सभी को पता होगा। अगला देखिए, वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो देखिए उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था ये हुआ था आपका लाहौर में। और लाहौर इस समय है कहाँ पे? तो ये है आपका पाकिस्तान में। ठीक है, देखिए तो एक उन्नीस सौ सत्ताईस जब कहेगा तो मद्रास में हुआ था, जब उन्नीस सौ उनतीस कहेगा तो कहाँ पे हुआ था? लाहौर में। आप इसे जरूर ध्यान से याद रखिएगा। अब देखिए आपका अगला नंबर का जो प्रश्न है, ठीक है, देखिए पाँच नंबर का तो ये प्रश्न पूछता है, मानचित्र वाले जो सवाल होते हैं आपके जो इतिहास के होते हैं, पाँच नंबर का इससे सवाल आता है और पाँच नंबर का आपका भूगोल से आता है। तो देखिए अगला प्रश्न क्या है, नाइन बी वाला। देखिए कह रहा है पश्चिम बंगाल का एक अभ्यारण्य आपको इस वर्ग चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो देखिए आपको पश्चिम बंगाल के एक अभ्यारण्य का नाम बता दे रहे हैं, क्या होता है? बल्लभपुर है, बल्लभ बल्लभपुर। ठीक, तो पश्चिम बंगाल के एक अभ्यारण्य क्या है? बल्लभपुर, याद रखिएगा। इसके साथ में देखिए भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक बंदरगाह का नाम लिखना। अब बंदरगाह तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए कहाँ पे कहा है, पूर्वी तट पर कहा है ना। जब पूर्वी तट पर कहा आएगा तो कहाँ पे हो जाएगा? ये हो जाएगा चेन्नई। कौन सा बंदरगाह? चेन्नई बंदरगाह दिखा दीजिएगा। कहाँ पे? जब पूर्वी तट पे कहेगा तब, और पश्चिमी तट पे कहेगा तो मुंबई दिखा दीजिएगा। ठीक है, राजस्थान का एक पर्वत श्रृंखला इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है। तो राजस्थान की कोई एक पर्वत श्रृंखला, तो राजस्थान में देखिए कौन सी पर्वत श्रृंखला है? अरावली है, अरावली राजस्थान में। इस पर्वत श्रृंखला को दिखा सकते हैं मानचित्र पे। उड़ीसा का एक लौह अयस्क इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है। तो उड़ीसा के एक कौन सा है? तो झारखंड पट्टी दिखा सकते हैं। कौन सा है? उड़ीसा झारखंड पट्टी। क्या है? उड़ीसा, ओडिशा, उड़ीसा झारखंड, झारखंड पट्टी। ये आपका क्या है? एक लौह अयस्क क्षेत्र का नाम है। अब देखिए अगला है कि नर्मदा नदी पर बना बांध, यानी नर्मदा नदी पर एक बांध जो है उसको दिखाना है। तो देखिए आपको बता दें, याद रखिएगा, नर्मदा नदी पर है जो बना है सरदार सरोवर बांध है, सरदार सरोवर बांध है, सरदार सरोवर बांध है। ये था आपके सभी जितने भी आपके सामाजिक विज्ञान का पेपर का संपूर्ण प्रश्न थे, आप सभी को संपूर्ण प्रश्न बताएं, वैकल्पिक के साथ साथ में मानचित्र वाले सवाल भी बताए हैं और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न किस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में आ सकते हैं उसे भी साथ में बता दिए हैं। तो।